चतरपुर से कुछ दिनों पहले एक बुजर्ग दमपत्ती पर जानलीवा हमला करने का मामला सामने आया था जिसमें बुजर्ग महिला की मौके पर ही मौत हो गई थी और बुजर्ग का स्पताल में इलाज चल रहा है इस मामले का खुला साथ चतरपुर पुलिस ने कर दिया है पुलिस ने एक नाबालिक सहीद दो को गरफतार किया है घटना सोमवार की रात किये जब बुजूर्ग दमपत्ती घर में सो रहे थे इस दोरान उन्हें घर में किसी के घुटने की आहट लगी तभी उस पर धार-धार हतियार से हमला कर दिया गया इस मामले में S.P. ने खुलासा करते हुए बताया कि घर का ही युवक राहुल कुश्वहा और उसके नाबालिक दोस्त ने इस घटना को अंजाम दिया था हत्या के इरादे से घुसे इस युवक ने दो साथ पहले मृतक की नातिन के साथ छेट छाड़की थी जिसका विरोध घायल बुजरुग ने किया था इसी का बदला लेने के लिए आरोपी ने उन्हें मौत के घाट उतार दिया जिसमें उसका एक नाबालिक दोस्त भी शामिल है बारा तारीक के आसपास में जल्गीर रखना रंच की गए हैं तींसदों तींसद साथ की जहां में पुरे एक परिवार विलकान खाटे खम्रा किया गया था इसमें एक विप्ती की मुल्पी और दुसरा विक्ती गंभियों ने इसमें जो परिवार के सदर से थे उन्होंने इसमें आप जन्हों को परिवार किरों नेखे विकार्त विरक हैं इसके लाख जो प्राइव इसक वाज़ ब्राँ में हकिया झाल रखना वेए उनको भी जब्हां में लोग हैं टुछ को हो Εनन सबी को बस्ता अची जल्भी शदी कांद की भाइए जल्दी के जालानी काν gelir यहुरोड पीजिट रविजेश्ट टू एजिए टू इटिए बेस्ट इश्यू जाह सब रजेड़ अजूमूज आखटेगोड धरो अखटी मुडिशिंग निच्ट्ट्र सुछ टू इत्लिक प्रफेशनाख भिपा ट्रफेशनाज निच्ट्र एपूंड एप थिज रिज आप देख रहे हैं दखल न्यूल